Hello friends, welcome to my channel StudywithShruti. So इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे health care team in hospital, यानी कि कौन-कौन से मेंबर होते हैं हेल्थ केयर टीम में और उनके क्या-क्या रोल होते हैं। हेल्थ केयर जो होता है वो क्या होता है, टीम का एक एफर्ट होता है। इसमें क्या होता है कि हेल्थ केयर जो प्रोवाइडर्स होते हैं उनके मेंबर्स होते हैं टीम में और उन हर एक मेंबर का एक स्पेशल रोल होता है। कुछ जो मेंबर्स होते हैं जैसे कि डॉक्टर, नर्सेज, वो हेल्प करते हैं डायग्नोज करने में डिजीज़ की, और जो बाकी एक्सपर्ट होते हैं वो ट्रीट करते हैं डिजीज़ को जैसे भी पेशेंट को नीड होती है, फिजिकली या फिर इमोशनली। इनकी क्वालिफिकेशन के हिसाब से अलग-अलग इनके डेजिग्नेशन है और अलग-अलग इनके रोल्स हैं। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं फिजिशियन से। फिजिशियन क्या होता है, ये प्राइमरी रिस्पॉन्सिबल होता है, यही डायग्नोज करता है इलनेस को और मेडिकल या सर्जिकल ट्रीटमेंट जो भी देना होता है इलनेस के लिए उसको। फिजिशियन जो है ये गारंटेड अथॉरिटी होता है कि हाँ पेशेंट को एडमिट करना है, उसको कौन सी हेल्थ केयर फैसिलिटी देनी है, उस क्या वो केयर खुद दे सकता है, कौन सी मेडिकेशंस उसको देनी है, कौन से जो है लेबोरेटरी टेस्ट कराने हैं, कौन से डायग्नोस्टिक टेस्ट उसको परफॉर्म करने हैं, कोई सर्जरी होगी या नहीं होगी, वो सब क्या है एक सर्जन जो है यानी कि एक फिजिशियन जो है वो डिसाइड करता है। एक जो फिजिशियन होता है ना वो एक बहुत सारी एक्सटेंसिव जो है एजुकेशन करके बनता है और बहुत सारी क्लिनिक प्रैक्टिस लगती है। उसके बाद उसकी एक लाइसेंसिंग एग्जामिनेशन भी होती है, उसके बाद जो है वो एक फिजिशियन डिसाइड होता है। फिजिशियन जो है वो जनरल भी हो सकता है या कोई स्पेशलाइज्ड ट्रीटमेंट भी हो सकता है, यानी कि वो किसी एक ही बॉडी सिस्टम के लिए जो है वो ट्रीट करेगा या फिर क्या हो सकता है कि वो जनरल भी हो सकता है। उसके बाद आता है एडवांस प्रैक्टिस रजिस्टर्ड नर्स यानी कि ए पी आर एन। ये वो नर्स होती हैं जो रजिस्टर्ड होती हैं, एजुकेटेड होती हैं, मास्टर्स जिन्होंने कर रखी होती है, पोस्ट मास्टर्स लेवल में जिनके रोल होते हैं। ये नर्सेज क्या होती हैं, प्रैक्टिशनर्स होती हैं, क्लिनिकल नर्स स्पेशलिस्ट होती हैं। उसके बाद इन्होंने एनेस्थेटिक्स में भी जो है कर रखा होता है, नर्स मिडवाइफ्स होती हैं। मतलब क्या होता है कि इनके पास अपना एक रजिस्टर्ड लाइसेंस होता है, लाइसेंस होता है जिसके बेस पे ये काम करती हैं और ये पेशेंट, पेशेंट्स को जो है ईजिली केयर प्रोवाइड कर सकती हैं, जो कि हेल्प करता है providing preventive care to the public. और इंडिया में रजिस्टर्ड नर्स या रजिस्टर्ड मिडवाइफ ही हैं जो कि, अ, काम करने के लिए जो है, अ, जो काम कर सकते हैं मतलब हॉस्पिटल में। अदरवाइज़ बाकी जो नर्सेज होती हैं वो सिर्फ असिस्ट कर सकती हैं। उसके बाद आता है फिजिशियन असिस्टेंट। ये वो होते हैं जो कि, अ, फिजिशियन को असिस्ट करते हैं। इनको भी एक पूरा कोर्स करना पड़ता है, एक स्टडी करनी पड़ती है, स्पेसिफिक स्टडी होती है, लाइसेंसिंग एग्जामिनेशन भी यहाँ पे होती है और ये प्रिपेयर करते हैं कि कैसे जो है सपोर्ट करेंगे वो अपने फिजिशियन को, डॉक्टर को वो कैसे सपोर्ट, सपोर्ट कर सकते हैं। पीए की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि जो भी फिजिशियन कर रहा है वो उसको देखे, उसको ध्यान दे। अगर फिजिशियन के ऑर्डर में कोई भी प्रॉब्लम है तो वो उसके साथ डिस्कस करे, उसको बोले कि सर यहाँ पे ये प्रॉब्लम है।
उसके बाद आता है नर्स। नर्स क्या होती है? सुपरवाइज होती हैं और कोऑर्डिनेट होती हैं डायरेक्ट केयर प्रोवाइड करने के लिए पेशेंट को भी और फैमिली को भी। ये जो है पेशेंट और फैमिली दोनों को जो है बताते हैं, टीच करते हैं कि कैसे आप सेल्फ केयर कर सकते हो, कैसे आप खुद का ध्यान रख सकते हो, कैसे आपकी इफ़ेक्टिवनेस, आपकी जो नीड है, जो आप मेहनत कर रहे हो, वो कैसे आपकी हेल्थ को सुधार सकती है। और जो है नर्सेज जो है बाकी सर्विसेज में भी जो है हेल्थ केयर प्रोवाइड जो करते हैं, उनके उनके साथ कोऑर्डिनेट कर सकती हैं, उनको दिखा सकती हैं, उनके साथ पार्टिसिपेट कर सकती हैं। उसके बाद आता है फिजिकल थेरेपिस्ट। ये वो थेरेपिस्ट होते हैं जो थेरेपी प्रोवाइड करते हैं फिजिकली, लाइक कि कोई मसाज हो गया, heat, cold, water, sonar waves, exercises, जो ये सब बताते हैं, जिससे क्या होता है कि जो बॉडी की फंक्शन है वो रिस्टोर हो सके और फर्दर जो है कोई भी डिसेबिलिटी या कोई भी इंजरी होने के बाद कोई भी इलनेस ना हो। उसके बाद आता है ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट। ये वो थेरेपिस्ट होते हैं जो कि डे टू डेली लाइफ जो होती है एक्टिविटीज़ उनके बारे में गाइड करते हैं, उनको फंक्शनिंग उनको टीच करते हैं, एक्टिविटी को कैसे सेल्फ केयर को प्रमोट करना है, ये सारी चीज़ें कैसे हम घर में खुद की सेफ्टी रख सकते हैं, कैसे हम एक अडेप्टिव जो इक्विपमेंट है, इन्वायरमेंट है, वो सब कैसे घर में ला सकते हैं। उसके बाद आता है स्पीच थेरेपिस्ट। ये वो होते हैं जो हेल्प करते हैं हियरिंग इम्पेयर्ड पेशेंट जो होते हैं, जो सुन नहीं सकते या जो बोल नहीं सकते, ये उनमें हेल्प करते हैं। ये उनको ट्राई करते हैं कि हाँ जिनके चांसेस हैं कि हाँ बच्चा थोड़ा बहुत सुन पा रहा है या थोड़ा बहुत बोल पा रहा है लेकिन प्रॉपर नहीं है, तो ये उनको बोलने में, उनको सुनने में, उनको जो है अपनी में इन्हेंस करने में जो है हेल्प करते हैं। उसके बाद आते हैं सोशल वर्कर्स। सोशल वर्कर्स वो होते हैं जो पेशेंट की या फैमिलीज़ की जो सोशल है, इमोशनल है या फिर जो इन्वायरमेंटल फैक्टर्स हैं जिनसे वो अफेक्ट हो रहे हैं, उनमें उनकी हेल्प करते हैं और सोशल वर्क्स करते हैं। ये हॉस्पिटल में हो गए, जैसे कि कोई अगर अफोर्ड नहीं कर पा रहा कोई मेडिसिन या कोई ट्रीटमेंट, तो ये उसमें हेल्प करते हैं। अगर किसी कोई हॉस्पिटल तक नहीं आ पा रहा है खुद से, तो ये उनको हॉस्पिटल तक लेके आते हैं, इनका ट्रीटमेंट कराते हैं। तो ये सोशल वर्कर्स भी जो हैं होते हैं। उसके बाद आता है फार्मासिस्ट। फार्मेसी जो होती है, जहाँ पे हम दवाइयाँ लेते हैं वहाँ से हॉस्पिटल में, तो वहाँ जो उसको देखता है, जो हमें दवाइयाँ देता है, होता है फार्मासिस्ट। इनका भी एक मेन रोल होता है क्योंकि इनको भी सोल्ट देख देख के हर एक जो है मेडिसिन हमें टाइम पे देनी होती है, जो भी रिक्वायरमेंट होती है, तो इनका भी इम्पोर्टेंट रोल है। उसके बाद आता है रेस्पिरेटरी थेरेपिस्ट। ये क्या होते हैं? ये वो होते हैं जिनको ट्रेन टेक्निक्स का पता होता है कि कैसे हमारा जो रेस्पिरेटरी फंक्शन है या फिर पल्मोनरी फंक्शन जिसे हम कहते हैं, ऑक्सीजन का हमारा लेना, कैसे हम ब्रीथ कर रहे हैं, कैसे हम जो है हमारा पूरा पल्मोनरी फंक्शन वर्क कर रहा है, ये सारा जो है इनके पास ट्रेनिंग होती है इन चीज़ों की। और इससे रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम होती है तो हम सबसे पहले रेस्पिरेटरी थेरेपिस्ट को ही जो है दिखाना पसंद करते हैं जाके हॉस्पिटल में। इसके बाद आ जाता है डाइटिशियन। डाइटिशियन वो होता है जो जिसको पूरा न्यूट्रिशन की जो है नॉलेज होती है कि हाँ अगर कोई पेशेंट को ये प्रॉब्लम है तो उसकी डाइटरी नीड्स क्या हैं, उसको क्या डाइट देनी चाहिए, क्या उसको जो है उसके लिए बेटर है, क्या चीज़ जो है अगर वो कंज्यूम करेगा तो वो उसकी हेल्थ को सुधारेगा नहीं और ज़्यादा बिगाड़ देगा। तो ये सारी चीज़ें डाइटिशियन को पता होती हैं और ये एक एग्जैक्टली थेरेपेटिक डाइट जो है देता है पेशेंट को ताकि वो जल्दी से जल्दी क्या हो, जल्दी से जल्दी ठीक हो सके। अनलाइसेंस असिस्टिव पर्सोनल, ये वो पर्सोनल होते हैं जो पेशेंट को डायरेक्ट केयर जो है नहीं करवा पाते, नहीं कर सकते। मतलब इंडिया के अंदर सिर्फ लाइसेंस्ड नर्सेज जो हैं वही केयर प्रोवाइड कर सकती हैं और ये जो अनलाइसेंस्ड हैं ये क्या कर सकते हैं कि उनको जो है अटेंड कर सकते हैं, उनके पर्सोनल बन सकते हैं। जैसे कि पीए अभी हमने देखा था कि फिजिशियन का पीए होता है, ये उस तरीके से इनको असिस्ट कर सकते हैं। उसके बाद इनको टाइटल दिया जाता है सर्टिफाइड नर्सिंग असिस्टेंट्स का, ऑर्डरलाइज मतलब जो ऑर्डर देती हैं वो उनका, या फिर अटेंडेंट्स कह सकते हैं, या फिर जो टेक्निक्स होती हैं नए टेक्नीशियंस कि वो नई नई चीज़ें जो सीख रहे हैं वो सारी चीज़ें इसके अंदर आती हैं।